दोस्तों, टाटा IPL 2023 का पांचवां महामुकाबला खेला जाने वाला है RCB बनाम मुंबई इंडियंस के बीच। अब आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या रहने वाली है इस मुकाबले की पिच, किन गेंदबाजों और बल्लेबाजों को मिलेगा कितना मदद, फर्स्ट इनिंग में बनेगा कितना स्कोर, सेकंड इनिंग में कौन सी टीम जीतेगी मुकाबला, सब कुछ आज आपको बताने वाले हैं। उसके अलावा बताएंगे कि क्या होने वाली है दोनों टीम की परफेक्ट प्लेइंग इलेवन और आपकी फैंटेसी टीम में किन ग्यारह खिलाड़ियों को होना चाहिए, किन्हें बनाना चाहिए कैप्टन और किन्हें बनाना चाहिए वाइस कैप्टन, जिससे आपको सबसे ज्यादा पॉइंट मिल सके और आपकी रैंक नंबर वन हो सके। तो ये वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव होने वाला है, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना। अगर वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कर देना और उसके साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, IPL 2023 का पांचवा मुकाबला मुंबई इंडियंस बनाम RCB के बीच एम चिन्नास्वामी बेंगलुरु के स्टेडियम में यह मुकाबला खेला जाने वाला है। अब यह मुकाबला IPL के 2023 के संस्करण के सबसे बड़े मुकाबलों में से एक होने वाला है, क्योंकि दो सबसे खतरनाक टीमें RCB यानी कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और मुंबई इंडियंस आमने सामने होंगी। दोनों टीमों की फैन फॉलोइंग अपने आप में एक ब्लंडर की तरह है, क्योंकि बहुत ज्यादा फैन फॉलोइंग है दोनों टीमों की। अब दोस्तों बात करें इस मुकाबले की, यहां पर क्या होने वाली pitch report उस पर बताएंगे। लेकिन दोस्तों अगर आपको इस मुकाबले में अपनी फैंटेसी टीम से लाखों रुपए विन करने हैं तो आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम को ज्वाइन करने से आपके कई फायदे हो जाएंगे। सबसे पहला तो जब टॉस हो जाएगा उसके बाद हम फैंटेसी टीम बनाकर अपने टेलीग्राम पर ही देंगे, क्योंकि अचानक कई बदलाव हो जाते हैं टॉस के बाद। तो दोस्तों यहां पर आप अगर टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखोगे तो आपको हमारी फैंटेसी टीम मिल जाएगी विद कैप्टन और वाइस कैप्टन, उससे आप आसानी से पैसे जीत सकते हो। ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ उस पर क्लिक करो, उसके बाद हमारे टेलीग्राम चैनल पर पहुंच जाओगे। तिरसठ से चौसठ हजार सब्सक्राइबर्स हैं, ज्वाइन कर लो, आसानी से इस मैच का लुत्फ उठाओ। चलिए अब बात करें वेदर रिपोर्ट की, तो टेम्परेचर 26 डिग्री सेल्सियस रहने वाला है। बारिश के केवल तीन परसेंट चांसेस रहने वाले हैं, यानी कि दोस्तों बारिश बिल्कुल भी नहीं होने वाली है। अब दोस्तों बात करें pitch report की, तो पिच जो है वो यहां पर बैटिंग फ्रेंडली रहने वाली, यानी कि यहां बल्लेबाजों को मदद मिलने वाला है और स्पिनर्स को भी यहां पर दोस्तों थोड़ा बहुत ज्यादा विकेट्स मिल जाते हैं, यानी स्पिनर भी यहां पर कारगर साबित हो जाते हैं। लास्ट के दस मुकाबले जो इस ग्राउंड पर खेले गए हैं वहां पर एक सौ दस विकेट गिरे हैं और पेसर्स को यहां पर अड़तीस और स्पिनर्स को बहत्तर विकेट मिले। तो आप क्लियरली देख सकते हो कि किस तरीके से स्पिनर्स को इस मुकाबले में एडवांटेज रहने वाला है, यानी कि जो स्पिन खिलाड़ी हैं वो काफी ज्यादा खतरनाक गेंदबाजी करा सकते हैं। चलिए अब हेड टू हेड की बात करें तो RCB और मुंबई के बीच टोटल तीस मैचेस खेले गए हैं, जहां पर RCB ने तेरह मैचेस जीते हैं और मुंबई ने सत्रह मैचेस, यानी कि मुंबई का पड़ रहा इस मुकाबले में भी भारी रहने वाला है। हेड टू हेड में भी लास्ट पांच मुकाबले देखे जाए तो चार मुकाबले RCB ने जीते हैं और एक मुकाबला मुंबई ने। पिछले सीजन मुंबई का बहुत खराब सीजन रहा था, इस वजह से यहां पर लास्ट पांच मुकाबलों में कंपैरिजन में RCB कहीं बेहतर नजर आ रही है। ऑन वेन्यू की बात करें तो RCB ने इस ग्राउंड पर पचहत्तर मुकाबले खेले हैं, जिसमें से छत्तीस में जीत मिली और छत्तीस में ही हार मिली है। वहीं एमआई की बात करें तो एमआई ने बारह खेले हैं, जहां पर उसे नौ में जीत मिली और तीन में हार का सामना करना पड़ा है। वेन्यू रिपोर्ट की बात करें तो एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर यहां का एक रनों का रहता है और एवरेज सेकंड इनिंग स्कोर एक रनों का रहता है। तो आप क्लियरली देख सकते हो कि काफी सारे रन बनते हैं चिन्नास्वामी में। और आपको मैं बता दूं कि यहां पर आज के मुकाबले में यहां पर 170 से 80 रन बनेगी, ये मेरी प्रिडिक्शन है। टोटल जो विकेट्स यहां पर गिरे हैं यहां पर दोस्तों 115 विकेट गिरे हैं और यहां पर दोस्तों जो टोटल मैचेस खेलेंगे 115, उसमें पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम को बावन में और बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम को इकसठ मुकाबलों में जीत मिलने वाली है। तो आप देख सकते हो किस तरीके से बाद में बल्लेबाजी करना काफी ज्यादा आसान रहता है, पेसर्स के लिए इतना ज्यादा मदद नहीं है। तो आपको अपनी फैंटेसी टीम में किन खिलाड़ियों को रखना है, आपको हमारे टेलीग्राम पर सब कुछ जानकारी मिल जाएगी, ज्वाइन करके रखो। अगर आपको प्रूफ चाहिए कि हम लोग सही प्रेडिक्शन करते हैं कि नहीं, तो जाओ एक बार टेलीग्राम चेक करो, वहां पर आपको दिख जाएगा कि किस तरीके की खतरनाक प्रेडिक्शन हम लोग करते हैं। अब बात करें RCB की प्लेइंग इलेवन की, तो इस मुकाबले के लिए ओपनिंग करने वाले हैं फैफ डुप्लेसिस और फिन एलन। फिन एलन के बाद तीन नंबर पर विराट कोहली आएंगे जो कि काफी खतरनाक खिलाड़ी हैं और महिपाल लोमरोड चार नंबर पर खेलेंगे। पांच नंबर की बात करें तो पांच नंबर पर ग्लेन मैक्सवेल होने वाले हैं और छह नंबर पर दिनेश कार्तिक खेलने वाले हैं। ये भी काफी खतरनाक खिलाड़ी हैं और इनको भी आप टीम में रख सकते हैं। शहबाज अहमद रहने वाले हैं। उसके अलावा दोस्तों हर्षल पटेल रहने वाले हैं, RCB की टीम के खतरनाक गेंदबाज हैं। नौवें नंबर पर डेविड विले हैं, डेविड विले भी अच्छी गेंदबाजी करते हैं दोस्तों। उसके बाद मोहम्मद सिराज, ये खिलाड़ी खतरनाक है और RCB के लिए दोस्तों पेसर को लीड करने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों ग्यारहवें नंबर पर नाम आता है करण शर्मा का, ये भी RCB की टीम के काफी ज्यादा मजबूत खिलाड़ी हैं। दोस्तों अब बात करें एमआई के प्लेइंग इलेवन की, तो एमआई के लिए ओपनिंग करने वाले हैं ईशान किशन और रोहित शर्मा। ईशान और रोहित की जोड़ी इस मुकाबले में भी मैदान पर उतरेगी। तीन नंबर पर सूर्य कुमार यादव, चार नंबर पर तिलक वर्मा और पांच नंबर पर दोस्तों डेवाल्ड ब्रेविस होने वाले हैं। उसके अलावा दोस्तों बात करें तो कैमरन ग्रीन खेलने वाले हैं छह नंबर पर, सात नंबर पर रमनदीप सिंह, आठ नंबर पर जोफ्रा आर्चर, नौ नंबर पर कुमार कार्तिकेय, उसके बाद दस नंबर पर जेसन बेहरेनडॉर्फ और ग्यारह नंबर पर पीयूष चावला होने वाले हैं। तो ये प्लेइंग इलेवन रहने वाली है मुंबई इंडियंस और यहां पर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की। अब दोस्तों फाइनल टीम इस मुकाबले के लिए जो हमने टॉस से पहले बनाई, क्योंकि अभी टॉस तो हुआ नहीं है, तो अगर आपको मेरी फाइनल टीम चाहिए जो टॉस के बाद आएगी, यानी कि दोस्तों जब मैच शुरू होगा उससे थोड़ी देर पहले आएगी, जिसमें दोस्तों पता चल जाएगा कौन से इंपैक्ट प्लेयर काम में आएंगे और कौन से खिलाड़ी यहां पर खेल रहे हैं कौन से नहीं, उसके लिए आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाओ। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। बात करें दोस्तों टीम की, तो ईशान किशन यहां पर विकेट कीपर के तौर पर हमने इनको रखा है, विराट कोहली रखे आएंगे बल्लेबाज के तौर पर, उसके अलावा सूर्य कुमार यादव को हमने रखा है, फैफ डुप्लेसिस को रखा है। उसके अलावा दोस्तों ऑलराउंडर्स में बात करें तो ग्लेन मैक्सवेल है, वानिंदु हसरंगा है, क्रिस ग्रीन है, ये ऑलराउंडर्स की लिस्ट में खिलाड़ी रहने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों हेजलवुड होने वाले हैं और फिर बॉलर्स में जोफ्रा आर्चर है और हर्षल पटेल और मोहम्मद सिराज है। वाइस कैप्टन कैप्टन की बात करें, वाइस कैप्टन हमने जोफ्रा आर्चर को किया है और कैप्टन में हमने फाफ डुप्लेसिस को चुना है। तो ये अभी हमारी टीम है, ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम टेलीग्राम पर ही मिलेगी जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Trakin Cricket नाम है, इकसठ से बासठ हजार सब्सक्राइबर्स हैं, जल्दी से जाके ज्वाइन कर लो। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।